लो गाइस मैं हूँ सुमेर सिंग और वैलकाम बैक माई यूटूब चैनल जो दोस्तों आज हमारे पास आई है ओल्ड आई 20 इलाइट मेगना जो आज हम लोग इसमें इंस्टुलेशन करने वाले हैं हम लोग यह वाला स्टेरिंग वील कंट्रोल तो वीडियो के अंतर तक बन इसमें को मिलता है और ये हैं हमारा ओरिजिनल है है यह आप पे देख सकते हैं स्टेरिंग रजह Consider इस पर छोंडाइ और किया कि आपको зат Männer को मिल जाती है और अब देंग सकते हैं कि कूलेटी काफी बड़िया रहती इसकी और काफी प्रेमियम कॉलीं का रहता है यह पूरा ह और आपको यह टॉप परेठीम मिर्फ मिलता है स्टेरिंग खॉलने से पहलने हमें यह वाले जए ऐर वे फाँल निझालनें रहता है और यह वाला टो ऐस्ट इस टाइक से घुलता है आपको बताने वाला हूं यह आप data सकते हैं यह दोनों साइड पर आपको यह वाले जो इस्कुरू वाले जो इलंकी वाले स्कुरू दिये हुए रहते हैं यह आप देख सकते हैं इसको आप यह लंकी के थुरू आप पहले आप इनको खोल के आपका यह जो यह बेगे बिल्कुल आसानी से यह निकल जाता है और यह जो नडबोल्ट है इसे हमें खोलना रहता है यहां पर देख सकते हैं यह हमारा बिल्कुल आसानी से हमारा यह जो इस्टेरिंग जो है बिल्कुल आरामदे यह निकल जाता है यहां पर देख सकते हैं तो यह वाला जो स्टेरिंग विल कंट्रोल हम लोग यहां पर लगाने थे वोटिकिस्कूर यहां पतरूर ये वाला जो steering wheel खोलने के लिए इसमें जो डमी पीस दिये हुआ इसको खोलने के लिए यहां पर भी चार इसकुरू दिये हुए दो नीचे और दो राइट और एक लेफ्ट में कासा हुआ रहता है यह पर देख सकते हैं यह ट्रीपर वाला हमने यह वाला खोल लिया है और हम लोग अभी जो steering wheel control हम लोग इसमें लगाने वाले हैं और यह भी बिल्कुल socket to socket रहता है और यह भी बिल्कुल आसानी से fitting हो जाता है यह आप देख सकते हैं कहीं से तक gap gap नहीं है वो नहीं है और बिल्कुल proper तरीखे से यह आपका यह fitting हो जाता है और इसमें भी चार screw कस जाते हैं जो original जगा पे ही बिल्कुल proper तरीके से फिट हो जाता है और यह वाला हम लोग अभी fiber कसने वाले हैं यह आपर देख सकते हैं steering wheel control हमारा पूरा complete हो चुका है पीछे से भी कस गया और यह हमारे जो steering wheel controlling वो भी connection हो चुका है बिल्कुल बढ़िया और यहां पे जो हमन 眼 थे पे white-black line आपको यह वाला जो wire रहता है और यह वाला जो green wire आप देख पा रहे होंगे यह वाला जो green wire है इसके side में हमें यह वाले wire को निकाल के साइड में हमें यह वाला वायर जो है हमें लगाना रहेगा और यह हमारे स्टेरी कंट्रोल हमारा ओन हो जाएगा यह आप यह आप देख सकते हैं यह साइद आप देख पा रहे होंगे यह वाली वायर हमने वाइट पे ब्लेक लाइन वाली हमने हटा दिये वहां से लिया और यह वाली जो green वाली बायर दिख रही होगी आपको यह वाली green पर day line है यह वाली यावर को हम लोग इसके side में हम लोग इंस्टोल कर देंगे यह यह पे देख सकते हैं इसको हमने विल्कुल proper तरीके से हमने इसको वायर को हमने विल्कुल अंदर कर दिया इसके और आप देख पा रहे होंगे ग्रीन पे रेड लाइन वाले के पास हमने इसको लगा दिया और इस सौकेट हम लोग बिल्कुल वापस यह हम लोग वापस फिटिंग कर देंगे और आप देख पा रहे होंगे यह हमारा स्टेरिं स्टेरिंग विल का जो यह सॉक्षित है यह वाले जो हब के अंदर हमने यह करेक्शन कर दिए और यह वाला जो एरफ वाला है यह वाला एरबेख वाला भी हम किंग और थे हैं तो ये आपका इसके अंदर भी आपकी लाइट ओन हो जाती है देख पारे होंगे कि ऑल लाइट को व्याइटर अरे यह हमने आउप कर यह ऊफ हो गई यह हमने ओन करी यह ओन हो गई और आप देख पा रहे होंगे इस इसकेными मीटर पे और यह जो एसी मेंट पे और आपके जो जो सिस्टम है इस पर आपको ब्लू लाइट रहती है यह वही के वही पूरा टॉप वेरियंट वाला यह हमारा जो इसके अंदर भी ब्लू लाइट जलती steering wheel control पर अप त्टेरीच कर रहा है है Our steering wheel control यह हमूट भी काम कर रहा है यह volume minus plus और आप तेक पा रहे हूंगे यह हमारा mode यहाँ प्लस यहँन से रहे हूंगे यह हमारा mode on हूँ यह mode हम अभी हुरह है तो यहाँ पे function change हो रहा है यहाँ पर देख सकते हैं वोल्यूम माइनस प्लस यह हमारा गाना नेक्स्ट हो चुका है यह हमारा गाना नेक्स्ट हुआ यह प्रेवेस हुआ यह बिल्कुल प्रॉपर तरीके से यह वर्किंग करता है वो आप देख पा रहे होंगे यह वाला और बढ़िया तरीके से यह बिलकुल इंस्टोल हो जाता है यह वाला और यह पूरा विदाउट वायरिंग कटिंग इंस्टोल हो जाता है आप देख पारहें ट्रीपर और रिसेट भी बिलकुल प्रॉपर वर्क कर रहा है